नमस्कार दोस्तों, वेलकम, स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का ras junction पर। Daily current affairs Rajasthan के आज के अंक में हम बात करेंगे दिनांक 6 और 7 नवंबर 2000, 7 December 2020 के जो Current affairs हैं उन पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं। इससे पहले आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण कि आप इन वीडियोस को लाइक और शेयर ज़रूर करें और इसके साथ साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसके जो पीडीएफ है उसके लिए डाउनलोड करें ras junction ऐप। चलिए, तो पहला प्रश्न आज का हमारा अंतर्राष्ट्रीय प्रश्न है। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने निम्नलिखित में से किसे अपना अगला सर्जन जनरल नियुक्त किया है? तो दोस्तों विवेक मूर्ति जो कि भारतीय मूल के डॉक्टर हैं, अमेरिकी डॉक्टर, उन्हें जो है वापस से सर्जन जनरल के रूप में नियुक्ति दी गई है। तो अमेरिका के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बाइडेन द्वारा जो है ये नियुक्ति की गई है। उन्हें हाल ही में कोविड नाइन्टीन पर तीन प्रमुख सलाहकारों के दल में भी सम्मिलित किया गया था और अब उन्हें वापस से अगला सर्जन जनरल नियुक्त किया गया। दरअसल वे पहले ट्रंप प्रशासन में भी सर्जन जनरल थे, लेकिन अचानक से उन्हें अपने पद से हटना पड़ा। अमेरिका में सर्जन जनरल चार साल के लिए नियुक्त किया जाता है और वह जितने भी सार्वजनिक स्वास्थ्य के मामले हैं उनमें सरकार का शीर्ष अधिकारी होता है। पिछली बार डॉक्टर विवेक मूर्ति को हटाने के बाद जेरोम एडम्स को इस पद पर नियुक्त किया गया था, लेकिन अब दोबारा से सीनेट जो है उसने इन्हें नियुक्त कर दिया है। उनका पहले का कार्यकाल 15 दिसंबर 2014 से लेकर 21 अप्रैल 2017 तक उन्हें हटाने तक रहा है। और अगर बात करें डॉक्टर मूर्ति की तो वो डॉक्टर्स फॉर अमेरिका के सह संस्थापक है और उन्होंने कई बड़े अस्पतालों में पहले भी काम किया है। खेलों की बात करें तो यूईएफए चैंपियंस लीग जो है उसके पुरुष मैच में रेफरी की भूमिका निभाने वाली पहली महिला बन गई है रेफरी स्टेफनी फ्रेपार्ट, और वे संबंधित है फ्रांस से। तो स्टेफनी फ्रेपार्ट जो है पुरुष मैच में रेफरी बनने वाली पहली महिला के रूप में जानी जाएगी। फ्रांस की स्टेफनी फ्रेपार्ट ने यूएफए चैंपियंस लीग के पुरुष मैच में अपना ये रोल निभाया। स्टेफनी ने जुवेंटस और डायनामो कीव के बीच एलियांज स्टेडियम में खेले गए मैच में ये भूमिका निभाई। इससे पहले भी 2019 में वह पहली महिला बनी थी जिन्होंने यूरोप में पुरुष फुटबॉल के किसी भी मैच में रेफरी की भूमिका निभाई थी। तो उस समय उन्होंने यूएफए सुपर कप में लिवरपूल और चेल्सी जो दो टीमें हैं उनके बीच में रेफरी की भूमिका निभाई थी। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अंतरिक्ष में लगातार जो है लॉन्च किए जा रहे हैं और इसी क्रम में चीन द्वारा लॉन्ग मार्च थ्री बी नामक रॉकेट के जरिए एक और वैश्विक निगरानी उपग्रह को पृथ्वी के लोअर अर्थ ऑर्बिट में भेजा गया है। दोस्तों इसका नाम है गाओफेन 14 और यह एक ऐसा उपग्रह है जो विश्व भर में जमीनी वस्तुओं की हाई रिजोल्यूशन की तस्वीरें ले सकने में सक्षम है और पृथ्वी की निगरानी करने वाला एक उपग्रह है। लॉन्ग मार्च थ्री बी रॉकेट ने इसे लॉन्च किया।
इसे एक ऑप्टिकल स्टीरियो मानचित्रण उपग्रह कहा जा रहा है और इस तरह के जो उपग्रह हैं वो विश्व भर की उच्च गुणवत्ता वाली सटीक स्टीरियो तस्वीरें हासिल करने, डिजिटल जो मैपिंग है उसको करने, डिजिटल ऊंचाई के मॉडल बनाने और इसके अलावा बुनियादी भौगोलिक जानकारी देने में सक्षम है। दरअसल पिछले साल 2 नवंबर 2019 को गाओफेन 7 नामक एक उपग्रह लॉन्च किया गया था और ये गाओफेन परियोजना जो है उसकी शुरुआत थी। गाओफेन परियोजना में उपग्रहों का सर्वेक्षण और मानचित्रण करने के लिए प्रयोग किया जाएगा। तो इससे जो चीन है उसकी क्षमता में वृद्धि होगी और वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इस तरह के मानचित्रण कर पाएगी। अगर हम बात करें इस लॉन्च व्हीकल की तो चोंग झेंग थ्री बी सबसे शक्तिशाली लॉन्च व्हीकल है चीनी अंतरिक्ष बेड़े का और ये रॉकेट जो है ये 11,200 किलोग्राम के उपग्रहों को लो अर्थ ऑर्बिट में, जिसको हम 600 किलोमीटर से लेकर के 2000 किलोमीटर तक मानते हैं, और 5100 किलोग्राम के उपग्रह को GEO geo synchronise earth orbit जो है transfer GTO sorry GTO geo synchronise transfer orbit में लॉन्च कर सकता है, जो कि 36,000 किलोमीटर की दूरी पर स्थित होते हैं। तो यह है गाओफेन 14 के बारे में, जो कि एक स्टीरियो मानचित्रण उपग्रह के रूप में जाना जाएगा। दोस्तों हाल ही में दिनेश्वर शर्मा जो कि एक प्रशासक रहे हैं उनका निधन हो गया है और उन्हें लक्षद्वीप के प्रशासक के रूप में नियुक्त किया गया था। इससे पहले वे आई खुफिया ब्यूरो अर्थात जो इंटेलिजेंस ब्यूरो है उसके पूर्व निदेशक भी रह चुके हैं। और भी उन्होंने बहुत से जो पद संभाले हैं उनमें जम्मू कश्मीर के लिए केंद्र के वार्ताकार के रूप में काम करना भी सम्मिलित है। शर्मा 1976 बैच के आईपीएस अधिकारी हैं और केरल कैडर से वे संबंधित थे। चलिए सत्ताईसवां प्रश्न देखते हैं। आरबीआई द्वारा निम्नलिखित में से किस एक बैंक को डिजिटल व्यापार विकास संबंधी अपनी गतिविधियों को शुरू करने पर रोक लगाने को कहा गया है? दरअसल HDFC bank, housing development finance corporation नामक जो बैंक है, जो कि भारत का प्राइवेट सेक्टर का सबसे बड़ा बैंक है असेट्स की दृष्टि से, ठीक है। और इसके अलावा मार्केट कैपिटलाइजेशन की अगर मैं बात करूं तो ये भारत का सबसे बड़ा बैंक है ओवरऑल कैटेगरी में, अर्थात आइदर वो आपके सरकारी बैंक हो या फिर उसमें प्राइवेट बैंक्स हो। तो HDFC जो कि उन्नीस सौ चौरानवे में स्थापित किया गया था, उस बैंक को दिग्गज जो हमारा RBI है उसके द्वारा मना किया गया है डिजिटल व्यापार विकास की गतिविधियों को शुरू करने के लिए। इसके अलावा रिजर्व बैंक ने HDFC बैंक द्वारा नए क्रेडिट कार्ड जारी करने पर भी रोक लगा दी है। दरअसल जो डिजिटल 2.0 कार्यक्रम HDFC बैंक द्वारा लगाया चलाया जा रहा है उसमें कुछ खामियों की वजह से ऐसा किया गया।
भारतीय बैंक द्वारा, रिजर्व बैंक द्वारा यह निर्णय विगत दो वर्षों में इंटरनेट बैंकिंग, मोबाइल बैंकिंग और भुगतान प्रणाली में रुकावट की कुछ घटनाओं के संबंध में लिया गया है। ऐसी ही एक घटना हाल ही में 21 नवंबर 2020 को हुई, जब इंटरनेट बैंकिंग और ऑनलाइन भुगतान प्रणाली में बाधा उत्पन्न हो गई थी। तो जवाबदेही तय करने के लिए पहले वो अपने सिस्टम को सुधारे, ऐसा रिजर्व बैंक ने उसे आदेश दिया है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, जो कि विभिन्न प्रकार के अंतरिक्ष में उपयोग होने वाले पुर्जे बनाने के लिए जाना जाता है, उसने देश के सबसे बड़े क्रायोजेनिक प्रणोदक टैंक का निर्माण करके इसरो को सौंपा है और इसका नाम है C thirty two L H two. Hindustan Aeronautics Limited ने इस क्रायोजेनिक प्रणोदक टैंक को निर्मित किया। टैंक का निर्माण G S L V mark three, जो कि हमारा अत्यधिक भारी उपग्रहों को ले जाने वाला लॉन्चिंग व्हीकल है, उसकी पेलोड क्षमता को चार टन से बढ़ाकर छः टन करने के लिए किया गया। अर्थात ये जो हमारे जी टी ओ अर्थात जियो सिंक्रोनाइज ट्रांसफर ऑर्बिट्स जो हैं, वहाँ पर लॉन्च किए जाने वाले जो हमारे व्हीकल्स, जितने भी हमारे जो उपग्रह हैं, वो कम से कम छः हज़ार किलो तक के जो भारी उपग्रह हैं उनको भी ये लॉन्च कर पाएगा। अभी तक हमें इस तरह के उपग्रहों को लॉन्च करने के लिए फ्रांसीसी एरियन फाइव वी रॉकेट पर जो है निर्भर होना पड़ता था। अब क्या होगा कि हम स्वदेशी रूप से अपने भारी उपग्रहों को बेच पाएंगे और इससे दूसरे देशों पर निर्भरता भी कम हो जाएगी। बात करें जी एस एल वी की, तो ये जी एस एल वी जो है इस प्रकार के लॉन्चिंग व्हीकल हैं जिनके अंदर क्रायोजेनिक तकनीक का प्रयोग होता है। क्रायोजेनिक तकनीक के अंतर्गत जीरो डिग्री सेल्सियस से बहुत ही नीचे के तापमान पर तरल ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो एल ओ टू या एल ओ एक्स को उपयोग किया जाता है ऑक्सीकारक के रूप में, जबकि तरल हाइड्रोजन को प्रयोग किया जाता है ईंधन के रूप में। तरल हाइड्रोजन जलता है और ऑक्सीडाइजर का काम करता है तरल ऑक्सीजन। हालांकि क्रायोजेनिक तकनीक बहुत ही महंगी और जटिल भी होती है और इसको बनाए रखने के लिए प्रणोदक टैंक भी बहुत ही तकनीक के साथ बनाए जाते हैं। इसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन क्रमशः माइनस दो सौ तिरपन डिग्री सेल्सियस और माइनस एक सौ तिरासी डिग्री सेल्सियस के तापमान पर रखी जाती है और इस तापमान को लगातार मेंटेन करना काफ़ी मुश्किल होता है। लेकिन अब हमारे पास स्वदेशी रूप से छः टन तक के जो उपग्रह हैं उनको भेजने की सुविधा विकसित होगी, जिससे भारत को काफ़ी लाभ अंतरिक्ष क्षेत्र में हो पाएगा। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे करंट अफेयर्स जिस पर मैंने आपसे चर्चा की। इनको पीडीएफ में लेने के लिए आप हमारी एप्लीकेशन RAS junction download करें। दोस्तों वहाँ पर आपके लिए RAS PRELIMS के लिए टेस्ट सीरीज भी है, जिसके 17 टेस्ट अभी तक हो चुके हैं, जो आपको क्विज फॉर्मेट में वहाँ अवेलेबल हैं और रिमेनिंग तीन टेस्ट भी जल्दी हो जाएंगे। तो आप भी अपनी तैयारी को बनाए रखने के लिए जुड़े रहें हमारे साथ और देखते रहें हमारे सभी वीडियोस।
RAS 2021 के लिए भी अभ्यर्थना भेजी जा चुकी है और इसे आरपीएससी ने रिसीव कर लिया है, तो आने वाले समय में कभी भी आपको जो है नए notification की भी जानकारी मिल सकती है। तो इसके लिए हमारे साथ बने रहें और देखते रहें हमारे करंट अफेयर्स। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।